प्रदेश विधानसभा चुनावों के लिए प्रचार गुरुवार साय पांच बजे के उपरांत थम गया। वहीं बारह नवंबर को प्रदेश में चुनावी प्रक्रिया का तीसरा चरण मतदान होना है, जहां आठ दिसंबर को चुनावी नतीजे सामने आएंगे। वहीं प्रदेश में मतदान प्रक्रिया के लिए हिमाचल चुनाव आयोग पूरी तरह से तैयार है। वहीं प्रदेश में हुए हिमपात के चलते भी चुनाव आयोग द्वारा पुख्ता इंतजाम के तहत मतदान प्रक्रिया को सुचारू रूप से पूरा किया जाएगा, जिसकी जानकारी हिमाचल चुनाव आयोग के मुख्य निर्वाचन अधिकारी मनीष गर्ग ने साझा की है।
हाँ जी, जैसे प्रचार जब पोलिंग से अड़तालीस घंटे पहले प्रचार थम जाता है और उसके बाद कोई भी जो कैंडिडेट्स या पॉलिटिकल पार्टीज़ वो फिज़िकली या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से अपना प्रचार नहीं कर सकते। और साथ साथ अगर कोई प्रिंट मीडिया में कोई एडवर्टाइजमेंट देना है उसकी प्री सर्टिफिकेशन करानी पड़ती है मीडिया सर्टिफिकेशन मॉनिटरिंग कमेटी द्वारा। इसके अलावा हमारे ड्राई डेज भी डिक्लेयर हुए हैं और नेबरिंग स्टेट्स के with in three kilometres region में भी ड्राई डे डिक्लेयर किए गए हैं। हमारी सभी तैयारियां पूर्ण हैं। अन्य स्नो बाउंड एरियाज़ जहाँ पे या स्नोफॉल हुआ है वहाँ पे बड़े एक्टिवली जो है बी आर ओ और पी डब्ल्यू डी की टीम्स डिप्लॉयड हैं और स्नो क्लियरिंग वो साथ साथ कर रही हैं और अधिक काफ़ी पार्टीज़ हमारी आज ही मूव कर रही हैं और अन्य जो पार्टीज़ हैं वो कल मूव करेंगी। लगभग अस्सी परसेंट पार्टीज़ आज मूव करेंगी और कभी करीब करीब बीस परसेंट पार्टीज़ जो नज़दीक के क्षेत्र हैं जहाँ डिस्टेंसेस ज़्यादा नहीं हैं वो कल जाएंगे। तो इसी प्रकार सभी जो अरेंजमेंट्स हैं वो कंप्लीट किए गए हैं। जो फोर्सेस की deployment of course polling parties के साथ ही फोर्सेस की मूवमेंट होती है, उन्हीं के साथ वो टैग की जाती है फोर्सेस। उसके अलावा जो हमारी अन्य फोर्सेस हैं जो कि नाकाज में रहेंगी या फ्लाइंग स्क्वाड्स में रहेंगी वो पहले जैसे ही चलती रहेंगी, जिससे कि नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स में एनफोर्समेंट को इफ़ेक्टिवली किया जा सके। और जो हमारी जो स्नो बाउंड एरियाज़ में है वहाँ पे अगर स्नोफॉल होती है, स्नोफॉल तो खैर हुई है और हमारे जो पासेस कुंजुम पास, साच पास भी बंद हैं, तो जब पोल्ड ई वी एम्स को भी चॉपर द्वारा ही ट्रांसपोर्ट किया जाएगा।